नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट आज हम बनाना सीखेंगे बीफ पुलाओ बीफ पुलाओ को बनाने के लिए जिन अज़्जा की हमें जरूरत है उनमें शामिल है एक कप आईल तीन पाउ बीफ गोश्ट तीन पाउ चावल आदा किलो प्याज एक पाउ टेमाटर पांच अदद हरी मिर्चे एक टेबल स्पून अदरक लसन का पेस्ट चार अदद लीमू एक पाउ दही वन टेबल स्पून सुखदनिया चार छोटी अलाइची चार बड़ी अलाइची तीन तेज पत्ते एक बड़ा टुकडा दारचीनी का वन टेबल स्पून जीरा वन टीज़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़ नॉफ वन टेबल स्पून अधरकलसंगा पेस्ट वन टेबल स्पून नमक और तमाम खड़े मसाले शामिल करके तीन गलाज पानी शामिल करें और इसको कुकर में सीटी दिलवाएं। जब गोश्ट वाइल हो जाए तो गोश्ट को अलग कर लें और यखनी को चान कर अलग कर चावलों को तकरीबन दो घंटे के लिए भिगो लें फिर दूसरे पतीले में ओयल डाल कर उसको गरम कर लें और बाकी प्याज बारीक कटा हुआ फ्राई कर लें इसके बाद इसमें उबले होए गोश्ट को फ्राई करें पांच मिनिट पकाने के बाद इसमें पांच हरी मर करें फिर इसमें कोटी हुई लाल मिर्च पिसी हुई लाल मिर्च और एक टेबल स्पून नमक और डाल कर इसे अच्छे तरीके से पका लें फिर इसके बाद इसमें वो यखनी शामिल करें जो हमने अलग करके रखी हुई थी और उसमें चार लिमू के रस निचोड दें फि पानी खुश्क होने तक पकाएं जब पानी खुश्क हो जाए तो इसको अच्छे तरीके से मिक्स करके तकरीबन 10 मिनिट तक दम पे छोड़ दें आपका बीफ पलाओ रेडी है ये थी हमारी आज की रेसिपी अब आपसे अगली रेसिपी में मुलाकात होगी तब तक के लिए अल्ला हाफिज ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानब से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्टे के जराए इस्तमाल कीजिए